हेलो बच्चों, आज मैं आपको Class 9 जिसका सब्जेक्ट है mathematics, इसकी वर्कशीट नंबर 15 समझाऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 9 August 2021। आज की वर्कशीट में हम रैशनल नंबर और इरेशनल नंबर में addition, subtraction, multiplication and division इनके बारे में जानेंगे। ठीक है, चलिए देखिए, जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है आपके पास, children you know that 20 plus 15 is equals to 35 and 20 minus 15 is equals to 5। आप सभी को पता है, अगर आप 20 में 15 को प्लस करोगे तो कितना आएगा, 35 आएगा, और 20 में 15 को माइनस करोगे तो 5 आएगा। तो आप अगर आप देखो यहाँ पर, जो ये 20 और 15 है ये दोनों ही रैशनल नंबर्स हैं, है ना, रैशनल नंबर, इनको हम p upon q के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, वही होते हैं रैशनल नंबर्स हमारे। तो जब आपने दो रैशनल नंबर्स को प्लस किया तो जो आपका यहाँ पर आंसर आया ना, तो वो भी एक रैशनल नंबर ही आया जो कि 35 है, क्योंकि हम इसको भी p upon q के फॉर्म में लिख सकते हैं। ठीक है, उसी तरीके से जब आप दो रैशनल नंबर्स को माइनस करते हो तो आप देख लो आपका आंसर भी एक रैशनल नंबर ही आ रहा है जो कि 5 है, रैशनल नंबर ही है ना ये। तो वही चीज आपको यहाँ पर एक्सप्लेन की गई है कि here 20 and 15 both are rational numbers. On adding, subtracting, multiplying and divide except 0, two rational numbers, we get a rational number. इसका मतलब जब भी हम दो रैशनल नंबर्स को ऐड करें या फिर दो रैशनल नंबर को सब्ट्रैक्ट करें या फिर दो रैशनल नंबर्स को मल्टीप्लाई करें या फिर दो रैशनल नंबर्स को डिवाइड करें तो हमारा आंसर हमेशा रैशनल नंबर ही आएगा। अब आप चाहो तो कोई सा भी एग्जाम्पल लेके ये चेक कर सकते हो कि दो रैशनल नंबर में जब आप ये चार ऑपरेशंस को लगा रहे हो तो आंसर क्या आ रहा है आपका। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अब हम यहाँ पर हमसे क्या कह रहा है आगे यहाँ पर, let's understand the addition, subtraction, multiplication and division of irrational number. तो चलो अब जानते हैं कि इरेशनल नंबर में कैसा होता है, क्या उसमें भी ऐसा ही होता है? जब हम दो इरेशनल नंबर्स को ऐड करते हैं तो इरेशनल आता है, सब्ट्रैक्ट करते हैं तो भी इरेशनल आएगा, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन में भी क्या इरेशनल आता है? चलो चेक करके देख लेते हैं जल्दी से। तो यहाँ पर आपको एक एग्जाम्पल दे रखा है, आपको कह रहा है कि ऐड करो, तो आपको इन सबको ऐड करना है। ठीक है, तो करके देखें एक बार जरा इनको यहाँ पर ऐड। तो देखो एट रूट थ्री में प्लस करेंगे सेवन रूट टू, ठीक है, फिर उसमें हम क्या कर रहे हैं, प्लस कर रहे हैं यहाँ पर फाइव रूट थ्री, एंड की जगह मैंने प्लस लगा दिया है, और माइनस थ्री रूट टू। एक चीज ध्यान रखिएगा, जब भी एडिशन सब्ट्रैक्शन आप करोगे ना रूट वाले, तो सेम रूट वाले ही एडिशन सब्ट्रैक्शन होती है उनके बीच में, वरना नहीं होती। ठीक है, तो जैसे कि एट रूट थ्री और फाइव रूट थ्री ये दोनों एक साथ सॉल्व होंगे। कई बार बच्चों को इसमें ही डाउट रहता है कि कैसे मल्टीप्लाई कैसे होता है, इनमें डिवाइड कैसे होता है, एडिशन और सब्ट्रैक्शन कैसे होता है। बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। ठीक है, और जो ये रूट टू वाले हैं इनको एक साथ लिख लेते हैं, तो सेवन रूट टू माइनस का थ्री रूट टू। अब आप देखो रूट वाले जो सेम वाले हैं उनको सॉल्व करना है, तो एट रूट थ्री में फाइव रूट थ्री प्लस करोगे तो थर्टीन रूट थ्री आएगा। रूट थ्री और रूट थ्री प्लस नहीं होता है, सिर्फ रूट के बाहर वाले जो नंबर्स हैं वो प्लस होते हैं, और रूट वाले नंबर ये जो नंबर्स हैं तभी प्लस होते हैं जब ये रूट इनका सेम हो। जैसे यहाँ रूट थ्री और रूट थ्री है तो मैंने प्लस कर दिया। बाई चांस अगर एक रूट फाइव और एक रूट थ्री होता है ना तो मैं प्लस नहीं कर सकती, ठीक है। उसी तरीके से सेवन रूट टू में थ्री रूट टू गया तो कितना बचा, सेवन में से थ्री जाएगा फोर और ये रूट टू ऐसी है। आप देख लो आपने जब इरेशनल नंबर्स को ऐड किया तो आपका आंसर भी इरेशनल ही आ रहा है, ठीक है। अब आगे आपसे यहाँ क्या कह रहे हैं, similarly we can subtract this two term. उसी तरीके से जैसे अभी हमने ऐड की उसी तरीके से हम इन्हें सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं। बस करेंगे क्या, इस एंड की जगह आपकी बार माइनस लगा देंगे और सॉल्व कर देंगे, ठीक है। फिर आगे आपसे यहाँ क्या कहा जा रहा है, the term two root three and three root two can not be added और subtracted and are kept separate. कह रहा है कि टू रूट थ्री और थ्री रूट टू जो ये वाली टर्म है ये ऐड नहीं हो पाएंगी, ना ही ये सब्ट्रैक्ट हो पाएंगी, तो इनको अलग रखेंगे। मेन छोटी सी चीज जो आपको याद रखनी है वो ये याद रखनी है कि जब भी सेम रूट वाले नंबर होते हैं ना तभी ऐड या सब्ट्रैक्ट हो पाते हैं, वरना वो नहीं हो पाते ऐड या सब्ट्रैक्ट। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन अब यहाँ देखते हैं, कुछ ट्राई योर सेल्फ आपको यहाँ पर दे रखा है। तो क्वेश्चन नंबर वन में आपसे क्या कह रहे हैं, twenty five root two plus six root two. तो ध्यान से देखो दोनों में रूट टू है तो सेम रूट है तो मैं ऐड कर सकती हूँ, ठीक है, कर सकते हैं ना। तो ट्वेंटी फाइव रूट टू में सिक्स प्लस करोगे तो कितना आएगा, थर्टी वन। ट्वेंटी फाइव में सिक्स प्लस किया तो थर्टी वन और ये रूट टू ऐसी है। रूट रूट प्लस नहीं करने, सिर्फ सेम रूट देख के फिर प्लस करना है उनके बाहर वाले टर्म्स को, ठीक है। सेकेंड वाले में आपसे यहाँ पर क्या कह रहे हैं, seven minus root twenty three plus root twenty three. पहले आप इसे जरा seven minus root twenty three को ना ब्रैकेट से बाहर निकाल लो, ठीक है। अब ये प्लस का रूट ट्वेंटी थ्री आप देख रहे हो, ये तो कट ही हो गया, माइनस ट्वेंटी थ्री था रूट में और प्लस का था, कट कर दिया, तो फाइनली आंसर कितना आ गया मेरा, सेवन आ जाएगा। क्लियर? चलिए सी पार्ट देखते हैं। सी पार्ट में क्या कह रहे हैं, seventeen root eleven minus three root eleven. तो ध्यान से देखिए दोनों ही रूट इलेवन वाली टर्म है तो मैं माइनस कर सकती हूँ, ठीक है। तो सेवनटीन में से थ्री जाएगा तो कितना बचेगा, फोर्टीन बचेगा, बचेगा फोर्टीन और ये रूट इलेवन आप ऐसे ही लिख दो। क्लियर थर्ड पार्ट। चलिए डी पार्ट देखते हैं। डी पार्ट में कह रहा है two root two plus five root three minus two minus root two minus root three, आपको सब्ट्रैक्ट करना है। तो ध्यान से समझिएगा, यहाँ स्टेप बाय स्टेप करते हैं, ठीक है। देखो Two root two plus five root three, बाहर ब्रैकेट के बाहर माइनस है तो अंदर वाला साइन वो चेंज कर देगा, तो माइनस की जगह प्लस हो जाएगा और थ्री रूट थ्री, ठीक है। रूट टू वाली टर्म्स एक साथ सॉल्व करेंगे और रूट थ्री वाली टर्म्स को एक साथ सॉल्व करेंगे। तो इसका मतलब two root two minus root two एक साथ कर लेते हैं और फाइव रूट थ्री और प्लस का थ्री रूट थ्री एक साथ कर लेते हैं। क्लियर है यहाँ तक? कोई भी डाउट हो तो आप comment करके पूछ लीजिएगा, ठीक है। अब इसको आगे यहाँ पर देखो सॉल्व करते हैं। टू रूट टू में इसके आगे कुछ नहीं है तो मैं वन लगा सकती हूँ, है ना। वन से मल्टीप्लाई करूंगी तो रूट टू ही तो आएगा। तो टू रूट टू में वन रूट टू माइनस करेंगे तो वन रूट टू बचेगा, ठीक है। फाइव रूट थ्री में थ्री रूट थ्री प्लस करेंगे तो कितना आएगा, एट रूट थ्री आएगा। तो यही आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा। तो वन रूट टू या फिर आप उसे रूट टू बोलो प्लस एट रूट थ्री, ये आपका इसका आंसर है। क्लियर? चलिए अब आगे देखते हैं आगे क्या हमारे को वर्कशीट में दे रखा है। हमसे यहाँ पर कह रहा है मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन ऑफ रैशनल नंबर। अगर आप दो रैशनल नंबर्स को मल्टीप्लाई कर रहे हो तो आपका आंसर भी रैशनल नंबर आएगा। ये अभी हम ऊपर सीख के भी आए हैं कि आप दो रैशनल नंबर्स को ऐड करो, सब्ट्रैक्ट करो, मल्टीप्लाई करो या डिवाइड करो, आंसर हमेशा रैशनल आएगा। तो एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन रैशनल है, तीनों ही रैशनल है। वन पॉइंट टू रैशनल है, सिक्स रैशनल है, सेवन पॉइंट टू भी रैशनल है। उसी तरीके से डिवाइड कर रहे हो तो भी आपका रैशनल नंबर ही आ रहा है। तो एक चीज क्लियर होती है कि दो रैशनल नंबर को ऐड करो, सब्ट्रैक्ट करो, मल्टीप्लाई करो या डिवाइड करो, हमेशा ऑलवेज हमको क्या मिलेगा, एक रैशनल नंबर ही मिलने वाला है, ठीक है। अब बात करते हैं इरेशनल नंबर्स की। तो यहाँ पर आपको एक टेबल दे रखी है, देखिए सबसे पहले आपको कह रहा है मल्टीप्लिकेशन और division of irrational number. Rational number आएगा या इरेशनल, ये हमको चेक करना है जो आंसर आएगा, ठीक है। जैसे कि इन्होंने फर्स्ट में लिखा रूट टू इंटू में रूट थ्री, तो अब आप सोच रहे होंगे कि ये मल्टीप्लाई कैसे हुए, ये तो अलग अलग रूट के। तो जो अभी मैंने आपको ऊपर कॉन्सेप्ट बताया था ना, तो वो सिर्फ एडिशन और सब्ट्रैक्शन के लिए होता है। जब भी रूट वाले सेम होंगे तभी इरेशनल नंबर्स ऐड होते हैं और सब्ट्रैक्ट होते हैं, रूट वाले नंबर सेम होने चाहिए, लेकिन मल्टीप्लाई में आप कैसे भी कर सकते हैं। तो इन्होंने क्या किया, देखो एक ही रूट लिखा, टू इंटू थ्री सिक्स आ गया। रूट सिक्स मेरा इरेशनल नंबर होता है क्योंकि ये किसी का भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, ठीक है। अगर हम सेकेंड वाला देखें, root two into root two, तो root two into root two कितना हो जाएगा, यहाँ पर अगर मैं लिखूं तो वो रूट फोर हो जाएगा। फोर टू का परफेक्ट स्क्वायर होता है इसलिए इसका आंसर टू आएगा। तो टू जो है वो मेरा क्या होता है, रैशनल नंबर होता है। तो आप देख रहे हो अगर आप दो इरेशनल नंबर्स को इंटू कर रहे हो तो आपका आंसर इरेशनल भी आ सकता है और रैशनल भी आ सकता है, डिपेंड करता है कि उस रूट में कौन सा नंबर लिखा है। दोनों ही केस में आपने दो दो इरेशनल नंबर्स को मल्टीप्लाई किया, तो फर्स्ट वाले में आपका आंसर इरेशनल आया और सेकंड वाले में रैशनल आया। तो मैं ये कह सकती हूँ कि जब भी मैं दो इरेशनल नंबर्स को मल्टीप्लाई करती हूँ तो मेरा आंसर जो है वो रैशनल भी आ सकता है और इरेशनल भी आ सकता है। क्लियर? ठीक है, चलिए थर्ड वाला देखते हैं। यहाँ पर।
थर्ड वाले में आपसे क्या कह रहा है, root two plus root three into three minus root five. तो दो ब्रैकेट्स हैं, इनको इन्होंने सॉल्व किया तो इनका आंसर ये आया। First number second bracket, second number second bracket से सॉल्व करेंगे तो यही आंसर आएगा। अब आपको ये बताना है कि जो ये आंसर आपके पास आया ये क्या है, तो ये हमारे पास है इरेशनल। क्यों? क्योंकि इसमें root two, root three, root fifteen सब इरेशनल है, तो ये मेरा इरेशनल नंबर आया है आंसर। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, थ्री रूट टू को थ्री रूट थ्री से डिवाइड किया। देखो अगर मैं यहाँ पर आपको करके दिखा दूँ, थ्री रूट थ्री अपॉन में रूट थ्री, ये तो कट हो गया, फाइनली आंसर मेरा थ्री आया। तो थ्री क्या है, थ्री एक रैशनल नंबर है। इसका मतलब मैं ये कह सकती हूँ कि जब मैं दो इरेशनल नंबर्स को डिवाइड करूंगी तो मेरा आंसर रैशनल भी आ सकता है और इरेशनल भी आ सकता है। इरेशनल कैसे, देखो अगले में ही दिया है, रूट टेन को रूट टू से डिवाइड किया तो एक ही रूट में रख दिया, ठीक है, तो यहाँ पर रूट फाइव आ गया और रूट फाइव क्या है मेरे पास, इरेशनल नंबर। तो यहाँ से एक चीज क्लियर होती है और वो चीज क्या क्लियर होती है कि जब भी हम दो इरेशनल नंबर्स को ऐड करते हैं तो आंसर इरेशनल ही आता है, लेकिन जब भी हम दो इरेशनल नंबर को मल्टीप्लाई या डिवाइड करते हैं तो डिपेंड करता है कि कौन से नंबर है, क्योंकि आंसर हमारा रैशनल भी आ सकता है और इरेशनल भी आ सकता है। एडिशन और सब्ट्रैक्शन में इरेशनल आएगा, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन में इरेशनल भी आ सकता है और रैशनल भी आ सकता है। क्लियर यहाँ तक के कंसेप्ट? चलिए अब आगे आते हैं। ये चैप्टर वैसे हमने पूरा एनसीईआरटी से कर रखा है, प्लस आर डी शर्मा से भी हमने ये चैप्टर कर रखा है, तो उसमें आप वो चैप्टर्स की मैं वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो आप वहां से चैप्टर्स कर लीजिएगा तो और अच्छे से ये कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब आते हैं ट्राई योर सेल्फ, फिर हमारे को दे रखे हैं यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर वन में हमसे क्या कह रहा है, can we get an irrational number by multiplying two rational number. कह रहा है क्या हमको एक इरेशनल नंबर मिल सकता है अगर हम दो रैशनल नंबर्स को मल्टीप्लाई करें? नहीं, अगर आप दो रैशनल नंबर्स को मल्टीप्लाई करोगे तो हमेशा आंसर क्या आएगा आपके पास, रैशनल ही आएगा। आप चाहो तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल दे सकते हो, नो लिखने के बाद एग्जाम्पल टू इंटू में फाइव, आंसर आ जाएगा टेन। ठीक है, और यहाँ लिख देना रैशनल नंबर। तो कभी भी दो रैशनल नंबर्स को मल्टीप्लाई करके इरेशनल नंबर नहीं आ सकता। ठीक है, चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। Can we get a rational number by multiplying two irrational number? क्या दो इरेशनल नंबर्स को मल्टीप्लाई करके एक रैशनल नंबर आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है। तो एग्जाम्पल देके करते हैं यहाँ पर। तो क्वेश्चन नंबर टू मैं आपको यहाँ करा देती हूँ। यस, ठीक है, और एग्जाम्पल क्या लिखेंगे हम यहाँ पर, एक मैंने रूट थ्री ले लिया और एक मैंने रूट ट्वेंटी सेवन ले लिया, दोनों ही मेरे इरेशनल नंबर्स हैं। लेकिन जब मैं ट्वेंटी सेवन को थ्री से इंटू करूंगी तो यहाँ पर मेरे पास कितना आएगा, एटी वन आएगा, रूट एटी वन। और रूट एटी वन का मतलब नाइन होता है, क्योंकि ये नाइन का स्क्वायर है। तो देखो ना, आ रहे हैं ना रैशनल।
तो इसका मतलब आप लिखोगे क्या इसमें, yes we get an rational number by multiplying two irrational number. पहले यहाँ से क्वेश्चन में लिख, क्वेश्चन में से देख के लिख लेना, आगे यस लिख देना, ठीक है। उसके बाद ये एग्जाम्पल दे देना। क्लियर क्वेश्चन नंबर टू। चलिए आ जाते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर थ्री पे। हमसे क्या कह रहा है यहाँ पर, सॉल्व करना है आपको यहाँ पर। चलो देखते हैं। फर्स्ट पार्ट में कह रहा है रूट टेन इंटू में रूट फाइव, तो यहाँ पर करते हैं इसको सॉल्व। रूट टेन इंटू में रूट फाइव है, तो ऐसा करते हैं इनको एक ही ब्रैकेट में लिख लेते हैं टेन इंटू फाइव, ठीक है। अब देखो टेन के अगर मैं यहाँ पर आपको फैक्टर्स निकालूं तो टू इंटू फाइव आएगा और ये फाइव ऐसी है, इसका एक पेयर तो बाहर निकल के आ जाएगा, फाइव आ जाएगा बाहर तो अंदर आ जाएगा ये, तो यही आपका आंसर हो फाइव रूट। क्लियर। चलिए सेकेंड वाले पे आते हैं। सेकेंड वाले में आपसे यहाँ पर क्या कह रहे हैं, three plus root three multiply three minus root three, यहाँ पर लिखते हैं इसको पहले। तो थ्री प्लस रूट थ्री एक ब्रैकेट में लिख दिया और थ्री माइनस रूट थ्री एक ब्रैकेट में लिख दिया। आप देख रहे हो इसमें एक आइडेंटिटी लग रही है ए प्लस बी और ए माइनस बी की, जो कि होती है मेरे पास ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, यही होती है आइडेंटिटी। याद से लिख दीजिएगा साइड में, ए माइनस बी और ए प्लस बी की आइडेंटिटी क्या होती है, वो होती है मेरे पास ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, ठीक है। तो थ्री का स्क्वायर तो नाइन हो जाएगा और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री ही रहेगा। मैं यहाँ करके दिखाती हूँ, root three into root three three हो जाता है। जब भी सेम होते हैं रूट में तो रूट से स्क्वायर कट हो जाता है, तो नाइन में से थ्री गया तो सिक्स मेरा क्या हो गया यहाँ पर आंसर आ गया। Clear second part. चलिए आ जाते हैं हम अपने थर्ड पार्ट पे। रूट सिक्स ब्रैकेट में रूट थ्री प्लस टू, तो यहाँ पर लिख देते हैं इसको पहले, रूट सिक्स ब्रैकेट में है रूट थ्री प्लस का टू, ठीक है। तो ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई का और ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई का है, तो रूट सिक्स इंटू में रूट थ्री प्लस यहाँ पर आ जाएगा टू रूट सिक्स, ठीक है। तो इसको एक ही रूट में लिख देती हूँ मैं, ठीक है ना। अब अगर मैं सिक्स के फैक्टर्स लिखूं तो टू इंटू थ्री होगा। तो देखो इन दोनों थ्री का तो मैंने एक थ्री बाहर निकाल लिया, रूट टू अंदर रह गया और यहाँ टू रूट सिक्स। अब क्या ये ऐड हो सकते हैं? नहीं हो सकते। क्यों नहीं हो सकते? क्योंकि दोनों में रूट की वैल्यू अलग है। हाँ, अगर दोनों जगह रूट टू या रूट सिक्स होता तो जरूर मैं ऐड कर सकती। अब आपको क्लियर हुआ मैं आपको स्टार्टिंग में वर्कशीट में क्या समझाना चाह रही थी, सेम रूट वाले ही ऐड होते हैं। क्लियर? थर्ड क्वेश्चन क्लियर हो गया। चलिए आ जाते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Root fifteen divided by root five है, तो इसको भी यहीं पर ही करेंगे। तो पहले ऐसा करते हैं एक ही रूट में लिख लेते हैं। तो फाइव से फिफ्टीन को कट किया, थ्री, इसका मतलब रूट थ्री आ गया, यही हमारा आंसर है। आगे ये नहीं सॉल्व होगा और ये एक इरेशनल नंबर, ठीक है। सिर्फ हमें सॉल्व करना है, बताना तो नहीं है ना, चेक कर लेते हैं, नहीं बताना, सिर्फ सॉल्व करना है हमें। नेक्स्ट है हमारे पास root seven into root twenty one, तो चलो यहाँ पर करते हैं।
रूट सेवन इंटू में रूट ट्वेंटी वन, एक ही ब्रैकेट में रख लेते हैं, रूट में रख लेते हैं रूट सेवन और ट्वेंटी वन को, ठीक है। अगर मैं ट्वेंटी वन के फैक्टर्स लिखूं तो वो थ्री इंटू सेवन होंगे, इन दोनों सेवन का एक सेवन बाहर आ गया, अंदर रूट थ्री रह गया, यही हमारा आंसर हो। क्लियर? चलिए last eighteen root fifteen divided by six root three, यहाँ लिखते हैं इसको पहले एक बार चेक कर लेते हैं, eighteen root fifteen divided by six root three, ठीक है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन कराने से पहले एक छोटा सा होमवर्क क्वेश्चन मैं आपको दे देती हूँ यहाँ पर, ठीक है ना। उसके बाद हम ये वाला क्वेश्चन करेंगे जो कि आप मुझे comment करके बताने वाले हो। साथ साथ ये भी बताइएगा कि आपको वर्कशीट अच्छे से समझ में आई या नहीं आई, कहीं भी डाउट हो तो comment करके पूछ लीजिए, ठीक है। एक छोटा सा क्वेश्चन दे रही हूँ, two root seven divided by two, आप इसको डिवाइड करके बताना कि जो आपका आंसर है वो रैशनल आएगा या फिर इरेशनल आएगा। क्लियर है? सिर्फ ये बताना है कि आंसर रैशनल आएगा या इरेशनल आएगा डिवाइड करके, ठीक है। तो जल्दी से comment करके मुझे इसका आंसर बताइए कि क्या आया। चलो लास्ट क्वेश्चन और कर लेते हैं हम अपनी वर्कशीट का, आपको डिवाइड करना है, एक बार क्वेश्चन टैली कर ले, सिक्स रूट थ्री है, हम्म, और यहाँ पर है सिक्स रूट थ्री, ठीक है। तो देखो इसको मैंने इससे कट कर दिया तो कितना आ जाएगा, यहाँ पर थ्री आ जाएगा, तो यहाँ पर आया थ्री रूट फिफ्टीन अपॉन में रूट थ्री है, ठीक है। मैं इसको क्या करती हूँ, रैशनलाइज कर देती हूँ, क्योंकि डिनोमिनेटर में ना कभी भी रूट को नहीं छोड़ते हैं, इसलिए मैं इसे रैशनलाइज कर दूँ। तो यहाँ पर थ्री आ जाएगा और रूट थ्री और रूट फिफ्टीन अगर मैं इंटू करूँगी तो रूट फोर्टी फाइव आ जाएगा, क्योंकि फिफ्टीन थ्री जा मेरे पास कितना होता है, फोर्टी फाइव होता है, ठीक है। और यहाँ पर root three into root three कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, जो मैंने अभी आपको बताया था ऊपर। ये थ्री से थ्री कट गया, बचा root forty five. Root forty five कैसा करते हैं, फैक्टर्स लिख लेते हैं। तो फाइव की टेबल में ये नाइन पे आता है, then three three जा और थ्री वन जा होगा ना, तो यहाँ पर five into three into three होगा, ठीक है। तो थ्री तो बाहर आ जाएगा, यहाँ बचा रूट फाइव, यही आपका आंसर है three root five. Clear? Question number six part यहाँ पर क्लियर हो गया क्वेश्चन नंबर थ्री का। तो यहाँ पर हमने ये सारे पार्ट्स अपने कंप्लीट कर लिए। तो आसान थी वर्कशीट, बस कंसेप्ट याद रखना है। रैशनल नंबर्स को ऐड करो, सब्ट्रैक्ट करो, मल्टीप्लाई करो या डिवाइड करो, आंसर रैशनल नंबर ही आएगा। लेकिन इरेशनल नंबर्स को जब आप ऐड और सब्ट्रैक्ट करते हो तो इरेशनल आता है, मल्टीप्लाई और डिवाइड करते हो तो डिपेंड करता है आपने क्या नंबर लिए है, रैशनल भी आ सकता है और इरेशनल भी आ सकता है। पूरी वर्कशीट में आज हमने बस यही सीखा है, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ठीक है। इसी के साथ वर्कशीट कंप्लीट हो गई है हमारी। कौन सी थी? वर्कशीट नंबर 15 कंप्लीट होती है। वर्कशीट नंबर 16 अब हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.